रितिका घर में सबसे ज़्यादा क्लोज अपनी भाभी नेहा के थी। वो रितिका के बड़े भाई सचिन की पत्नी थी। अरे, रितिका दीदी, आप अभी तक तैयार नहीं हुई। जल्दी कीजिए, लड़के वाले कभी भी आते होंगे। भाभी, ऐसा कब तक चलता रहेगा? लोग आते हैं और मुझे देखते ही रिजेक्ट करके चले जाते हैं। मैं तो थक चुकी हूँ अब इन सबसे। आप परेशान ना हो दीदी, मैं जानती हूँ, एक ना एक दिन कोई ऐसा ज़रूर आएगा जो आपकी सूरत नहीं बल्कि आपकी सीरत देखेगा हाँ। लेकिन उस रोज भी वही हुआ। लड़के वाले आए और रितिका को देखते ही ना करके चले गए। रितिका अब इन सबसे थक चुकी थी, लेकिन नेहा ने हार नहीं मानी और उसने रितिका की प्रोफ़ाइल जीवन साथी डॉट कॉम पर डाली, जिस पर एक लड़के ने उसको पसंद किया। नेहा रितिका को लेकर एक रेस्टोरेंट में उस लड़के से मिलने गई। नमस्ते मोहित जी, मैं रितिका की भाभी हूँ। अब आप दोनों आराम से बात करो, तब तक मैं बाहर घूम कर आती हूँ। इतना कहकर नेहा बाहर चली जाती है।
तो आप शादी के लिए लड़का ढूंढ रही हैं।
मैं नहीं ढूंढ रही हूँ, मेरे घर वाले ढूंढ रहे हैं। मेरे लिए रिश्ते तो बहुत आए, लेकिन सबने मेरे काले रंग को देखकर मना कर दिया।
न जाने क्यों जब मैंने आपकी प्रोफ़ाइल देखी तो लगा बस यही वो लड़की है जिसकी मैं तलाश कर रहा था। इसलिए मैं आपसे मिलने चला आया। सच कहूँ तो मुझे आपके रंग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तो बस अब आपको अपनी जीवन संगिनी बनाना चाहता हूँ।
आप क्यों मज़ाक कर रहे हैं जी? आप इतने हैंडसम हैं, आपको तो कोई भी लड़की मिल जाएगी।
मुझे कोई भी नहीं, सिर्फ़ तुम ही चाहिए हो, और मैं आज ही अपनी माँ से तुम्हारे बारे में बात करता हूँ। अब तो हाँ बोल दो।
दोनों इस रिश्ते के लिए मान जाते हैं। मोहित घर आकर अपनी माँ सरला से बात करता है। मोहित अपनी माँ के साथ रितिका के घर जाता है, जहाँ रितिका की भाभी उसका बहुत अच्छा मेकअप करती है, जिससे रितिका काफ़ी खूबसूरत और गोरी लगती है। वो उसकी सारी बॉडी पर फाउंडेशन लगाकर उसका मेकअप करती है। दरअसल, मोहित ने उसे पहले ही सब समझा दिया था। वो जानता था कि रितिका का ऐसा रंग देखकर उसकी माँ इस शादी के लिए नहीं मानेगी, इसलिए वो नेहा से उसकी हेल्प करने के लिए कहता है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी है। <laughs> मुझे तो बहू पसंद है। कुछ ही दिनों में दोनों की शादी हो जाती है, लेकिन शादी के अगले दिन जब रितिका बिना मेकअप के आती है तो उसकी सास ये देख हैरान रह जाती है। हे राम, मेरी पनीर जैसी गोरी बहू काले बैंगन में कैसे बदल गई? मोहित आकर अपनी माँ को सारी सच्चाई बताता है। नालायक, ये तूने क्या किया, हैं? कुछ ही देर में मोहल्ले की औरतें बहू की मुँह दिखाई के लिए आने वाली हैं। मैं उन्हें क्या जवाब दूँगी? मैं अपने इकलौते बेटे के लिए ये काली बहू लाई हूँ। सरला ने रितिका की भाभी को झट से फ़ोन कर बुला लिया। नेहा ने उसके चेहरे के साथ साथ उसके हाथ पैरों में भी फाउंडेशन लगा दिया, जिससे उसका काला रंग दब गया और वो बहुत सुंदर दिखने लगी।
सभी ने उसकी बहुत तारीफ़ की। आज तो मैंने अपनी इज़्ज़त बचा ली, लेकिन याद रहे बहू, तू कभी किसी के सामने अपने असली रूप में नहीं आएगी, समझी?
माँ, मैं जानता हूँ आपको रितिका के रंग से परेशानी है, लेकिन ये जैसी है, ये मुझे वैसी ही पसंद है।
लेकिन सरला पर इस बात का कोई असर नहीं होता। एक रोज, बहू, मोहित की दिल्ली वाली बुआ आने वाली है। वो जब तक यहाँ रहेगी तू अच्छे से अपना makeup करके रखना। अगर उन्होंने तुझे ऐसा देख लिया ना तो वो सब रिश्तेदारों में ढिंढोरा पीट देगी। शाम को बुआ उनके घर आती है और दो दिन तक वो वहाँ रहती है। सरला, तेरी बहू तो बहुत ही अच्छी है, कितना अच्छा खाना बनाती है और स्वभाव भी इसका बहुत ही अच्छा है। लेकिन बेचारी रितिका को तब तक हर वक्त makeup करके ही रहना पड़ता है। इससे तो अच्छा होता मैं शादी ही नहीं करती। मोहित रितिका का दर्द समझ जाता है। अब तीन दिन बाद मोहित का बर्थडे था। बहू, आज मोहित के सभी दोस्त, रिश्तेदार और पड़ोसी आ रहे हैं। तू अच्छे से makeup करना, किसी को भी पता नहीं लगना चाहिए तेरे रंग के बारे में, समझी? तू अपनी भाभी को बुला ले, वो तेरा अच्छे से makeup कर देगी। नेहा पार्टी से पहले रितिका के ससुराल पहुँच गई।
भाभी, रितिका से शादी करने के लिए मैंने जिस झूठ का सहारा लिया था, आज हमें उसे खत्म करना ही होगा।
मैं भी यही चाहती हूँ मोहित, रितिका को हर बार लोगों के सामने मुखौटा पहनकर जाना पड़ता है और मैं समझ सकती हूँ कि इन सबसे उसको कितनी परेशानी होती होगी। फिर शाम को सभी मेहमान आ गए। तब मोहित अपनी पत्नी रितिका का हाथ पकड़कर सबके सामने आया। रितिका पहली बार बिना makeup के ही सबके सामने आ गई। ये देख सभी पड़ोसी रिश्तेदार हैरान थे। अरे सरला, ये तेरी बहू चांदनी रात से अमावस की रात कैसे हो गई? हाँ आंटी जी, मेरी ननद आपकी बहू से तो लाख गुना अच्छी है, जिसकी ना सूरत अच्छी और ना सूरत। अरे आप लोगों के तो दिल भी काले हैं।
रितिका मेरी पत्नी है और ये जैसी भी है मुझे बहुत पसंद है।
सबकी बातें सुनकर सरला को भी अपनी गलती का एहसास हो गया। हालाँकि वो ये जानती थी कि उसकी बहू दिल की बहुत अच्छी है, लेकिन समाज ने जो काले गोरे का भेद कर रखा है, सरला को उससे बाहर आने में वक्त लग गया। प्रतापनगर में सुंदरलाल नाम का एक दर्जी अपनी पत्नी शांति और बेटी संध्या के साथ रहता था। संध्या का रंग सांवला था, इसलिए उसके लिए कोई भी रिश्ता नहीं मिल रहा था। इसी कारण सुंदरलाल और शांति परेशान थे।
सुंदरलाल, मैंने कुर्ता पजामा सिलने दिया था, तैयार हो गया क्या? आ, बस एक पक्की सिलाई करनी बाकी है रामलाल जी। अच्छा, फिर मैं लड़का भेजूँगा, उसी के हाथ दे देना। आ, शाम को शादी में जाना है, इसलिए थोड़ी देर में करके दे दो। और संध्या के लिए कोई रिश्ता मिला या नहीं? कहाँ मिला रामलाल जी, बहुत जगह बोल रखा है, बाकी मैंने तो भगवान पर छोड़ रखा है, वही मेरी बेटी का अच्छा भविष्य तय करेंगे। बात तो ठीक है, पर तुम्हारी बेटी का रंग सांवला है।
इतनी आसानी से लड़के सांवले रंग रूप की लड़की के लिए मानते नहीं हैं। इसलिए जब तुमने मुझे कहा था, मैंने भी इस बारे में किसी से कोई बात नहीं की। अच्छा चलता हूँ, कपड़े भिजवा देना है।
सुंदरलाल देखता है रामलाल की बातें संध्या सुन चुकी है, इसलिए उसने बात बदलनी चाहिए।
अब संध्या बेटी, तू रामलाल की बातों का बुरा नहीं मानना। वो तो बस
बापू, मुझे पता है मेरे कारण आपको कितना सुनना पड़ता है। सब कितनी बातें बनाते हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता।
ना बिटिया ना, ऐसा कभी मत सोचना। तू तो हमारी ज़िंदगी से बढ़कर हमें प्यारी है।
मैं भी आप दोनों से बहुत प्यार करती हूँ बापू। अच्छा लाओ कुछ कपड़े मैं सिल देती हूँ, आप थक गए होगे। संध्या का उदास चेहरा देखकर सुंदरलाल उस समय चुप हो जाता है। संध्या कपड़े सिलने लगती है। संध्या भी सुंदरलाल की तरह बहुत अच्छे कपड़े सिलती थी। एक दिन उस राज्य के राजकुमार का जन्मदिन था, जिसमें पूरे नगर को न्योता दिया गया था।
सुनो सुनो, नगरवासियों, ध्यान से सुनो। राजकुमार वीर सिंह के जन्मदिन की खुशी में पूरे नगर को दावत का न्योता दिया जा रहा है। राजा भानु प्रताप सिंह और रानी सुनंदा अपने बेटे वीर सिंह का पच्चीसवां जन्मदिन धूमधाम से मना रहे हैं।
अरे वाह, राजकुमार वीर सिंह के जन्मदिन की दावत सचमुच देखने वाली होगी। मैं तो बहुत सुंदर तैयार होकर जाऊँगी। मैं भी, पर हम राजकुमार को क्या उपहार देंगे? ऐसे खाली हाथ जाना तो अच्छा नहीं लगेगा। हम्म, अरे हम क्या देंगे? हमारे माँ बापू भी तो जा रहे हैं, वही देंगे, हम क्यों चिंता करें? पूरे नगर के लोग राजकुमार के जन्मदिन में जाने की तैयारी कर रहे थे। सुनो जी, मैं सोच रही थी हम दोनों तो जन्मदिन की दावत में जा नहीं रहे, तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है, पर किसी ना किसी को तो जाना चाहिए, इसलिए संध्या को उसकी सहेलियों के साथ भेज देते हैं, नहीं तो महाराज और महारानी को बुरा लगेगा।
ठीक है, ये बात सही रहेगी संध्या बिटिया। तू राजकुमार वीर प्रताप जी के जन्मदिन की दावत के लिए चली जाना।
ठीक है, आप चिंता मत करो, मैं रेखा और सुनैना के साथ चली जाऊँगी। संध्या राजकुमार के जन्मदिन के लिए जाने के लिए तैयार तो हो गई, पर वो यही सोच रही थी कि आखिर वो राजकुमार के लिए उपहार में क्या ले जाए। तभी उसके दिमाग में एक तरकीब आई। राजकुमार के जन्मदिन के लिए एक सुंदर सी पोशाक तैयार करके ले जाती हूँ, उनको पसंद आएगी। संध्या राजकुमार के लिए बहुत ही सुंदर पोशाक तैयार करती है और सबके साथ राजमहल पहुँचती है। बहुत संख्या में लोग जन्मदिन की दावत में पहुँचे थे। उन सबके बीच संध्या घबरा रही थी। राजकुमार को तो इतने ढेरों उपहार मिल रहे हैं, इतने सारे उपहार में मेरे द्वारा सिली हुई मामूली सी पोशाक क्या राजकुमार को पसंद आएगी? राजकुमार को अपने हाथ से देने की हिम्मत तो मेरे में है नहीं, चुपचाप उनके कक्ष में रख देती हूँ। संध्या पोशाक को राजकुमार के कक्ष में रखकर घर आ जाती है।
संध्या बिटिया, तू राजकुमार से बिना मिले ही आ गई। उन्हें पता कैसे चलेगा कि तूने उपहार में उन्हें वो पोशाक दी है?
कोई बात नहीं बापू, वैसे भी अब तक राजकुमार इतने सारे उपहारों के बीच मेरी दी हुई पोशाक भूल भी चुके होंगे। संध्या जैसा सोच रही थी वैसा कुछ भी नहीं था। राजकुमार जब कमरे में पहुँचा तो उसने वो पोशाक वहाँ रखी देखी।
अरे, ये उपहार मुझे किसने दिया है? ये तो बहुत सुंदर पोशाक है। अद्भुत! मुझे जहाँ तक याद है, सबने मुझे उपहार दिए। मैंने सबका चेहरा देखा, पर यह उपहार तो मेरे हाथ में किसी ने नहीं दिया। कैसे पता चलेगा कि यह उपहार किसने दिया है? और मेरे हाथों में दिए बिना ही यहाँ मेरे कक्ष में रख दिया।
राजकुमार महाराज, महारानी, सेनापति, दास दासी सबसे पूछता है, पर किसी को भी इस बारे में कुछ नहीं पता था। राजकुमार हैरान रह जाता है कि ऐसा क्यों हुआ। किसी ने अगर इतना सुंदर उपहार देना भी था तो उसको सामने से देता, चोरी छुपे कौन रख गया। राजकुमार वापस अपने कक्ष में आता है, तभी उसकी नजर अपने द्वार पर अटके एक दुपट्टे के टुकड़े पर जाती है। राजकुमार महल की सभी दासियों से दुपट्टे के टुकड़े के बारे में पूछता है, पर किसी भी दासी के पास ऐसा दुपट्टा नहीं था। राजकुमार को यकीन हो जाता है कि ये टुकड़ा यकीनन उसी लड़की के दुपट्टे का है जो उसके कमरे में वो पोशाक रखकर गई है। राजकुमार इस बात का पता लगाने के लिए पूरे नगर में सैनिकों को भेजता है। वो पोशाक किसने दी उसके लिए सब मना कर देते हैं।
भाई, हमने तो बहुत महँगा उपहार दिया था। राजकुमार को चांदी की प्याली दी थी। हमने ये उपहार में पोशाक नहीं दी।
उस समय सुंदरलाल, उसकी पत्नी और बेटी संध्या जरूरी काम से नगर से बाहर गए हुए थे, इसलिए उनसे पता करना रह जाता है। पर सैनिक ये बात राजकुमार को नहीं बताते। राजकुमार बहुत परेशान था। अब तो उसके पास एक ही रास्ता था, इस दुपट्टे के टुकड़े की असलियत जानने का।
माँ पिताजी, अब मेरे पास एक ही रास्ता है। मैं अपना स्वयंवर रखना चाहता हूँ, ताकि उस स्वयंवर में सभी लड़कियाँ आएँ और वही पोशाक पहने जो उन्होंने मेरे जन्मदिन के उत्सव में पहनी थी। मुझे पता चल जाएगा कि ये दुपट्टे का टुकड़ा किसका है। फिर मैं उसी लड़की से विवाह करूँगा। इससे मुझे अपने प्रश्न का उत्तर भी मिल जाएगा। ठीक है पुत्र, अब तुम इस योग्य हो चुके हो कि तुम अपना जीवन साथी चुन सको। जैसी तुम्हारी इच्छा पुत्र, हम आज ही नगर में तुम्हारे स्वयंवर की घोषणा करवा देते हैं।
राजकुमार उस दुपट्टे के टुकड़े के बारे में किसी से कुछ नहीं कहता। वो तो चुपचाप उस बारे में जानना चाहता था जिसके दुपट्टे का ये टुकड़ा था। नगर में घोषणा कर दी जाती है और ये बात सुंदरलाल के कानों तक भी पहुंचती है।
संध्या बेटी, तुम्हें भी स्वयंवर में जाना चाहिए।
तुम्हारे पिताजी ठीक कह रहे हैं संध्या बेटी, नगर की सभी लड़कियां स्वयंवर के लिए जा रही हैं। अगर तुम नहीं गई तो महाराज क्रोधित हो जाएंगे। उन्होंने नगर की सभी युवा कन्याओं को स्वयंवर के लिए आमंत्रित किया है। पर मेरा वहां जाने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि मैं तो देखने में बिल्कुल भी सुंदर नहीं हूँ। राजकुमार तो मेरी ओर देखेंगे तक नहीं, फिर मैं वहां जाकर क्या करूंगी?
बेटी, ये तो भाग्य की बात है। अगर तुम्हारे भाग्य में राज सुख लिखा है तो उसे कोई नहीं छीन सकता। और यदि नहीं लिखा तो तुम अपना कर्तव्य निभाकर लौट आना।
नगर की सभी लड़कियाँ उसी पोशाक में राजमहल पहुँचती हैं जो उन्होंने राजकुमार के जन्मदिन के उत्सव में पहनी थी। राजकुमार की नज़रें तो उस लड़की को ढूंढ रही थी जिसके दुपट्टे का टुकड़ा अभी भी राजकुमार के हाथ में था। राजकुमार ने आज वही पोशाक पहनी थी जो संध्या ने उसे उपहार में दी थी।
इनमें से तो कोई भी लड़की वो नहीं है। आखिर ये किसके दुपट्टे का टुकड़ा है? कहीं मेरी ये योजना विफल ना हो जाए।
राजकुमार अभी इस बारे में सोच ही रहा था कि तभी संध्या महल में प्रवेश करती है। संध्या ये देखकर हैरान रह जाती है कि राजकुमार ने वही पोशाक पहनी है जो उसने सिलकर दी थी। राजकुमार ने मेरी दी हुई पोशाक पहनी है। इसका मतलब राजकुमार को मेरे द्वारा सिली हुई पोशाक पसंद आई। ये देखकर मैं बहुत खुश हूँ। बापू और माँ अगर ये सुनेंगे तो वो भी बहुत खुश होंगे। संध्या अभी ये सब देखकर मुस्कुरा ही रही थी कि तभी राजकुमार वीर प्रताप की नज़र उसकी पोशाक पर जाती है।
यही है वो जिसकी मुझे तलाश थी। आप सब जानना चाहते हैं, मैंने ये स्वयंवर क्यों रखा है? क्योंकि मैं अपना जीवन साथी चुनना चाहता था। जिस लड़की की मुझे तलाश थी, आज वो मेरे सामने खड़ी है। मैं उसका नाम तो नहीं जानता, पर आज जो पोशाक मैंने पहनी हुई है, उसी लड़की ने मुझे उपहार में दी थी। क्या वो लड़की मेरी जीवन संगिनी बनना चाहती है?
सब लड़कियाँ एक दूसरे का चेहरा देख रही थी, क्योंकि उनमें से किसी ने भी ये पोशाक राजकुमार को नहीं दी थी। संध्या तो सच जानती थी, वो हैरान रह जाती है। राजकुमार उसकी ओर बढ़ता है और उसका हाथ थाम लेता है। राजकुमार, मैं आपके लायक नहीं हूँ, आपको तो मेरे से भी सुंदर लड़कियाँ मिल जाएँगी।
संध्या, प्रेम तो दिल से होता है। मैं तो उसी पल ही तुम्हें अपना दिल दे बैठा था, जब मैंने इस पोशाक को देखा। वो तो तुम्हारे दुपट्टे का टुकड़ा दरवाजे में अटका हुआ था। तभी मुझे तुम्हारे बारे में पता चला, वरना मैं तो सच्चाई जान ही नहीं पाता। और मेरी नज़रों से देखो, तुम मेरे लिए दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो।
संध्या अपने दुपट्टे की ओर देखती है जो किनारे से फटा हुआ था। वहाँ खड़ी सभी लड़कियाँ हैरान रह जाती हैं। राजकुमार वीर प्रताप की बातें सुनकर संध्या की नज़रें शर्म से झुक जाती हैं। उसके पश्चात सुंदरलाल और शांति को दरबार में बुलाया जाता है। फिर शुभ मुहूर्त में संध्या और राजकुमार वीर प्रताप का विवाह संपन्न होता है। आज संध्या के जीवन में दुनिया की सारी खुशियाँ थी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।